हे एवरीवन, आज हम लोग समोसा बनाएंगे जिसे बच्चे बड़े सभी बहुत पसंद करते हैं और पार्टी चाहे छोटी हो या बड़ी हो इसे ज़रूर बनाया जाता है या फिर बाज़ार से मंगाया जाता है। लेकिन समोसे को आज हम बिल्कुल एक नए डिज़ाइन में और बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे जिसे बच्चा भी बना ले। तो चलिए हम समोसा बनाना शुरू करते हैं। समोसा बनाने के लिए सबसे पहले हम मैदा लेंगे। यह 250 ग्राम मैदा है। मैंने इसमें चुटकी भर नमक और हाफ टेबल स्पून अजवाइन फ्लेवर के लिए डाला है। साथ ही दो बड़ा चम्मच इसमें तेल डालेंगे और हाथों से इस तरीके से मिक्स करेंगे। अगर ज़रूरत पड़े तो आप दोनों हाथों से भी मिक्स कर सकते हैं। इससे आटा जो है वह बहुत ही खस्ता होता है। कुछ लोग इसमें घी भी डालते हैं, लेकिन तेल डालने से आटा बिल्कुल खस्ता तैयार होता है और जो भी चीज़ बनाएंगे वह क्रंची बनेगी। और आप देख सकते हैं यह लड्डू की तरह बन रहा था, यानी कि यह परफेक्ट मिक्स हो गया। तो अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे बिल्कुल कड़ा एकदम से टाइट डो तैयार करेंगे। जब भी आप कचौरी या फिर समोसे के लिए आटा तैयार करें तो वह बिल्कुल ही टाइट होनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं इसे हम हाफ घंटे के लिए छोड़ देंगे। और इधर हमने तीन आलू लिया है, यह उबले हुए आलू हैं, तो इसे हम छील कर इस तरीके से मैश कर लेते हैं। इस, इस तरीके से मैश करने से आलू में कोई भी लम्स नहीं रहेगा और हमें बिल्कुल ऐसा ही आलू चाहिए। और यहाँ पर हम चार हरी मिर्च बारीक कटा हुआ डाल रहे हैं। इसके बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं और ये हम जीरा पाउडर डाल दिए, भुना हुआ जीरा का पाउडर था, और ये गरम मसाला और ये काल लाल मिर्च और ये थोड़ा सा धनिया और ये चाट मसाला। इन सबको डालने के बाद हम यहाँ पर हरी धनिया पत्ती बारीक कटी हुई डाल दिए और इसे हम मिक्स कर लेते हैं। अच्छे से मिक्स करें और फिर हम यहाँ पर कॉर्नफ्लोर एक चम्मच डालेंगे। अगर आपके घर में यह ना हो तो आप अरारोट पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन आपको एक चम्मच अरारोट या फिर कॉर्नफ्लोर डालना ही है, क्योंकि इस डिश में यह हीरो का काम करेगा, जिसे मैं आपको बाद में बताऊंगी। तो आलू तैयार है, लेकिन देख सकते हैं ये थोड़ा गीला लग रहा था, तो हाथ में तेल लगाकर इसे इस तरीके से चिकना कर लेंगे। और आलू भी तैयार है हमारा, इसे भूनने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, इसे हम ऐसे ही यूज़ करेंगे। और आटा भी आधा घंटा रेस्ट हो गया, तो अब हम इसकी तीन लोइयाँ इस तरीके से कट कर लेंगे और फिर इसे इस तरीके से गोल करते हुए, और ना तो तेल लगाए और ना ही पानी लगाए, या ऐसे ही बेल जाता है। और इसे बिल्कुल चकले के साइज़ में बेल लेंगे। अगर आप चकले से बड़ा बड़ा बेल सकती है तो बड़ा भी ज़रूर बेलें, उससे और भी अच्छा समोसा बनेगा। और बीच में इस तरीके से मैं बोतल का कैप डाल दी। अगर आपके घर में एक छोटी कटोरियाँ हो तो उसे भी बीच में इस तरीके से डाल सकते हैं। और फिर जो हमने आलू तैयार किया था उस आलू को इस पर डालकर इस तरीके से फैला लेंगे। देख सकते हैं आप, मैंने इवनली फैला लिया है। और अब हम इस बोतल के कैप को हटा देंगे और इस तरीके से हम इसे बीच से कट करेंगे। देख सकते हैं आप।
और इस तरीके से कट करने के बाद हम इसे फोल्ड करेंगे। इस तरीके से समोसे बनाने से देखने में भी सुंदर लगता है और चाहे जितने भी मेहमान आए, समोसा कम नहीं पड़ता है, यानी कम से कम सामान में ज़्यादा से ज़्यादा समोसा बन जाता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है और देखने में तो मत पूछिए, ऐसा लगता है जैसे किसी शेफ़ ने बनाया है। तो मैंने इस तरीके से इसे सोलह भाग में कट कर लिया है और नीचे से इस तरीके से उठाते हुए इसे रोल करें, ये देखिए। और ये जो साइड है इसे इस तरीके से चिपका दे। कितना सुंदर डिज़ाइन बनकर तैयार हुआ है। और अभी आपको लग रहा होगा कि फ्राई करते वक्त ये आलू निकलेगा नहीं, तो मैं आपको आगे दिखाऊंगी, बिल्कुल भी आलू नहीं निकलता है, क्योंकि हमने इसमें कॉर्नफ्लावर मिक्स किया था। कॉर्नफ्लावर मिक्स करने से वह खुद ही आलू को अपने आप में एब्जॉर्ब कर लेता है, जिससे आलू तेल में बिल्कुल भी नहीं निकलता है। तो ये सारे समोसे सिर्फ एक लोई से बनकर तैयार है, यानी टोटल एक लोई में हमने सोलह समोसे बनाकर तैयार कर लिया। और इधर गैस पर हमने पहले से ही तेल डाल रखा था। तेल बिल्कुल स्लो रखें, तेल का तापमान बिल्कुल कम हो, और इससे क्या होगा, समोसे जो हैं वह बिल्कुल क्रंची फ्राई होंगे और देखने में भी सुंदर लगता है, क्योंकि उसमें बबल्स नहीं आता। आप देख सकते हैं हमारे किसी भी समोसे में आपको बबल्स नज़र नहीं आ रहा होगा और कितना अच्छा यह सिक रहा है। साथ ही आप यह भी देख सकते हैं कि आलू जो है वह बिल्कुल भी पैन में यानी तेल में नहीं निकला है, क्योंकि हमने इसमें कॉर्नफ्लावर डाला था। इसलिए हमने आपसे कहा कि इस रेसिपी में कॉर्नफ्लावर हीरो का काम करेगा। और यह अच्छा सा फ्राई हो गया है तो हम इसे निकाल लेंगे। यदि थोड़ा कम ही लाल हो तभी इसे निकाल लें, क्योंकि यह गर्म रहता है और इसमें और भी लालीपन अपने आप आ जाता है। और इसी तरीके से सारे डिज़ाइन से बने हुए समोसे को इसमें डाल लिए और देख सकते हैं कितना समोसा बनकर तैयार है। बस आधा घंटा लगा मुझे इस रेसिपी को बनाने में। और चलिए इसे खाने के लिए टेस्ट करते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, यमी। तो देखा आपने कितनी आसानी से इतने सारे समोसे बन गए। जब भी कोई घर में छोटा बड़ा पार्टी हो तो आप इस तरीके से यह समोसा ज़रूर बनाएं और आप इसका क्रंचीपन देख सकते हैं। ये देखिए, खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी कि हर कोई आपसे पूछे कि आपने इसे कैसे बनाया। Thank you for watching.